हेलो बच्चों, आज मैं आपको ट्वेल्थ क्लास की मैथमेटिक्स का वेक्टर चैप्टर कराऊंगा। तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि वेक्टर होता क्या है। वेक्टर एक ऐसी चीज़ होती है जिसका फॉर्मूला होता है vector is equal to magnitude into direction. यानी कोई भी वो चीज़ वेक्टर कहलाती है जिसका मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन भी हो, जैसे तीर या मिसाइल, और जैसे ये पेन, ये पेन भी वेक्टर है क्योंकि इस वेक्टर की एक लंबाई है। लंबाई का मतलब इसका मैग्नीट्यूड हो गया, और डायरेक्शन अगर हम इसको पेन को किसी की तरफ फेंकते हैं तो वो एक डायरेक्शन भी पेन के पास आ गई। तो जिस भी चीज़ के पास मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन हो वो वेक्टर कहलाता है। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई या उसका वजन, और डायरेक्शन का मतलब होता है कि वो ऑब्जेक्ट एक दिशा में भी जाना चाहिए। जैसे सारे इंसान भी वेक्टर हैं क्योंकि हर इंसान की लंबाई, चौड़ाई या वजन तो होता ही है, और वो जब चलता है तो उसकी एक डायरेक्शन होती है, तो इसलिए वो भी वेक्टर है। तो वेक्टर का सिंपल सा एक फॉर्मूला है, vector is equal to magnitude into direction. अच्छा, अगर हमें इसमें कोई यूनिट वेक्टर निकालना हो तो यूनिट वेक्टर ना एक डायरेक्शन होती है, यानी अगर मैं इस फॉर्मूले से डायरेक्शन की वैल्यू निकालूं तो ये मैग्नीट्यूड वेक्टर के अपॉन में आ जाएगा, यानी मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड इंटू डायरेक्शन, ये तो वेक्टर हो गया। यूनिट वेक्टर निकालने के लिए मैग्नीट्यूड इंटू डायरेक्शन, ये तो ये वाला वेक्टर हो गया, और अपॉन में इसी के मैग्नीट्यूड से इसको डिवाइड कर देंगे तो मैग्नीट्यूड से मैग्नीट्यूड कट जाएगा, यानी यूनिट वेक्टर एक डायरेक्शन आ जाएगी। तो यूनिट वेक्टर एक डायरेक्शन होता है, और यूनिट वेक्टर की नोटेशन होती है, जैसे ए एक यूनिट वेक्टर है तो ए के ऊपर ना ये कैप लगा देते हैं तो ये यूनिट वेक्टर की नोटेशन बन जाती है। और यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला होता है ए वेक्टर अपॉन इसी का मैग्नीट्यूड, क्योंकि ये पूरा वेक्टर की ये वेक्टर की फॉर्म है पूरी, क्योंकि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन की मल्टीप्लाई को वेक्टर कहते हैं। तो यानी मैग्नीट्यूड इंटू डायरेक्शन, यानी ये तो वेक्टर हो गया और नीचे मैग्नीट्यूड हो गया। जैसे कि यहाँ देख रहे हैं आप, ये ए वेक्टर हो गया और नीचे इसका मैग्नीट्यूड हो गया। मैग्नीट्यूड को लिखने की नोटेशन होती है कि ए वेक्टर के दोनों तरफ आप मोड लगा दीजिए। Magnitude of a unit vector, हमेशा यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है, इसलिए जैसे ये ए वेक्टर है, ए के ऊपर कैप लगाए, कैप का मतलब ये यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमेशा वन होता है। अब होता है इसमें projection, projection of A vector on B vector. ये प्रोजेक्शन क्या होती है ये मैं आपको आगे बताऊंगा जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा।
और थोड़ा सा इसमें और बताना है, यहाँ पे मैंने इस पेज पे सारे वेक्टर के और थ्री डी के फॉर्मूले एक साथ लिख दिए हैं, तो मैं थोड़ा थोड़ा इनको एक्सप्लेन करता रहूँगा, फिर क्वेश्चन के साथ समझाऊँगा तो और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। जब दो वेक्टर कोलिनियर होते हैं, ए वेक्टर और बी वेक्टर, कोलिनियर क्या होता है ये भी मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ, मैं कॉपी पे समझाऊँगा, लेकिन फ़िलहाल ये फॉर्मूला देख लीजिए कि ए और बी दो वेक्टर हैं और वो दोनों कोलिनियर हैं, यानी दोनों ही वेक्टर एक ही लाइन पर हैं, तो उसमें एक वेक्टर दूसरे वेक्टर का कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई में होगा, यानी इसका दो गुना हो सकता है, तीन गुना हो सकता है, यानी लैम्डा टाइम्स होगा। उसके बाद डायरेक्शन रेशोज क्या होते हैं? डायरेक्शन रेशोज होते हैं A B C. When two points A and B, A के कोऑर्डिनेट हैं X one Y one Z one, B के कोऑर्डिनेट है X two Y two Z two. तो अगर ये दो वेक्टर हैं और when two points this and this are given when direction ratio of vector A B is, जब हमें दो पॉइंट दिए होते हैं, दो पॉइंटों को मिलाते हैं तो एक लाइन बन जाती है, लाइन यानी वो वेक्टर बन गई, तो उस वेक्टर के डायरेक्शन रेशो निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है ए बी और सी। ये ए बी सी इसके डायरेक्शन रेशो होते हैं। ए की वैल्यू होती है X two minus X one, B की वैल्यू होती है Y two minus Y one, C की वैल्यू होती है Z two minus Z one. उसके बाद अगर डायरेक्शन कोसाइन निकालने हो इस वेक्टर के, मान लीजिए ये वेक्टर है ए आई बी जे और सी के, आई जे और के के ऊपर कैप लगी होती है, तो डायरेक्शन कोसाइन तीन होते हैं, alpha beta gamma. Cos alpha cos beta cos gamma. Cos alpha को एल बोलते हैं, कोस बीटा को एम बोलते हैं और कोस गामा को एन बोलते हैं। और फॉर्मूला होता है A upon A B C का स्क्वायर का रूट और इनका सम कर देते हैं। ऐसे बी अपॉन तीनों का सम का स्क्वायर, सी अपॉन तीनों के सम के स्क्वायर का रूट। उसके बाद फिर इसी तरह से थोड़ा सा और आगे दिखा देता हूँ कि सेक्शन फॉर्मूला, एक लाइन है या एक वेक्टर है, उसके बीच में कोई पॉइंट है, तो पॉइंट उसके वेक्टर के बीच में भी हो सकता है और पॉइंट बाहर भी हो सकता है। अगर बीच में तो इंटरनली होगा और बाहर है तो एक्सटर्नली होगा। तो उसका ये फॉर्मूला होता है, एक्सटर्नली का फॉर्मूला ये माइनस माइनस और इंटरनली में प्लस प्लस होता है, फॉर्मूले सेम है। उसके बाद इसमें एक चीज़ आती है स्केलर प्रोडक्ट या dot product. A vector dot B vector is equal to होता है B vector dot A vector, दोनों बराबर होते हैं। ए डॉट बी की वैल्यू होती है ए का मैग्नीट्यूड बी का मैग्नीट्यूड कोस थीटा, और कोस थीटा की वैल्यू अगर निकालनी हो तो इनको अपॉन में ले जाएंगे यहाँ पे, तो ये फॉर्मूला बन गया। अब कुछ इसमें पैरेलल और परपेंडिकुलर की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जैसे आई आई अगर ये पैरेलल हैं तो आई आई की मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा, जे जे की मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा, के के की मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा। इसी तरह अगर परपेंडिकुलर हैं तो आई जे की मल्टीप्लाई ज़ीरो, आई के की मल्टीप्लाई ज़ीरो और जे के की मल्टीप्लाई ज़ीरो, यानी अलग अलग होंगे तो ज़ीरो और सेम सेम होंगे तो वन। उसके बाद आगे आता है इसमें क्रॉस प्रोडक्ट। क्रॉस प्रोडक्ट में होता है ए ए की मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा, इसमें सेम सेम की क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ज़ीरो आता है, और डिफरेंट की मल्टीप्लाई करते हैं तो एक दूसरे के नेगेटिव आता है। ये सब क्वेश्चन से ज़्यादा समझ में आएंगे, ये बस मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, आप इन्हें देख लीजिए। वेक्टर के सारे फॉर्मूले हैं। जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो ए वन ए टू उनके डायरेक्शन रेशोज के मल्टीप्लाई का सम ज़ीरो होता है, और अगर वही दो लाइनें पैरेलल हैं तो ये प्रोपोर्शनेट हो जाता है। उसके बाद फिर ये वेक्टर फॉर्म है किसी लाइन की और एक कार्टेशियन फॉर्म है किसी लाइन की। उसके बाद शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का ये फॉर्मूला है, और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का ये फॉर्मूला तब है जब लाइंस पैरेलल होती हैं, और ये, ये वाला फॉर्मूला तब लगता है जब नॉन पैरेलल लाइंस हो। उसके बाद एंगल बिटवीन टू लाइंस, दो, दो लाइन है, एक लाइन ये एक लाइन ये, दोनों लाइंस की वेक्टर फॉर्म दे रखी है, उनके बीच का अगर एंगल निकालना है तो ये फॉर्मूला होता है। कार्टेशियन फॉर्म अगर इन्हीं लाइंस की लिखनी है तो ये होगा, और एंगल उस समय ये हो जाएगा। फिर उसके बाद प्लेन आ जाता है थ्री डी में, तो प्लेन्स के ऊपर भी कुछ कंडीशंस हैं, अलग अलग वैरायटी कंडीशन। ये उसके बाद ये फॉर्मूले प्रोबेबिलिटी के हैं, ये बाद में बताए जाएंगे। तो अभी मैं आपको समझाता हूँ एक एक्सरसाइज के थ्रू। मान लीजिए कि एक क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं आपको कि compute the magnitude of vectors, ये वेक्टर्स दे रखे हैं, ए वेक्टर दिया हुआ है, आई जे और के, इनके ऊपर कैप होती है, तो ये कंप्लीट वेक्टर बनता है। इसका डायरेक्शन रेशियो निकालना है, कोमा बी वेक्टर है उसका भी हमें मैग्नीट्यूड निकालना है, और एक सी वेक्टर है, सी वेक्टर है one upon root three I cap, one upon root three J cap, one upon three ये भी रूट में है के कैप। तो अब मैं इनके मैग्नीट्यूड निकाल के दिखाता हूँ। देखो मैग्नीट्यूड ऑफ ए, यानी कि ए का मोड, मैग्नीट्यूड ए को ऐसे लिखते हैं। और इसका फॉर्मूला होता है, जो भी इसके कंपोनेंट होते हैं ना आई जे के के, आई आई का कोफिशिएंट वन है, जे का कोफिशिएंट वन है और के का भी वन है, तो इनके स्क्वायर कर दो इसके कोफिशिएंट्स के, तो ये हो जाएगा रूट थ्री। तो ये ए का मैग्नीट्यूड आ गया। अब मैग्नीट्यूड ऑफ बी निकालना है, बी वेक्टर। तो अब बी वाले वेक्टर के जो कंपोनेंट हैं आई जे के के, उनके स्क्वायर कर देंगे, जैसे टू का स्क्वायर प्लस माइनस सेवन का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर। इनको सिंप्लीफाई करेंगे, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, थर्टीन हो गया, और उसके बाद सेवन का हो जाएगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और थर्टीन हो जाएंगे सिक्सटी टू। उसके बाद अब सी का निकालेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ सी, ये है एक बटे रूट तीन का स्क्वायर, एक बटे रूट तीन का स्क्वायर और एक बटे रूट तीन का स्क्वायर। तो ये सॉल्व करके हो जाएगा एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन, यानी तीन बटे तीन, तीन बटे तीन यानी एक, तो एक का रूट एक ही हो जाएगा। तो ये मैग्नीट्यूड निकल गए। ठीक है, इसी प्रकार अगर मान लीजिए कि हमें दो पॉइंट दिए हुए हैं, मान लीजिए ये पहला एग्जाम्पल था, ये सेकंड एग्जाम्पल। मान लीजिए कि एक दो पॉइंट है ए और बी, इनको मिला देने पर एक वेक्टर बनता है। ए के कोऑर्डिनेट हमें गिवन है टू रे टू कोमा वन और बी के रेशियो है फाइव कोमा सेवन। ये एक वेक्टर है, इसका इनिशियल पॉइंट यानी जहाँ से शुरू हो रहा है ये इनिशियल पॉइंट है टू वन और टर्मिनल पॉइंट है इसका बी यानी फाइव और सेवन, माइनस फाइव सेवन। तो हमें इसके अगर वेक्टर कंपोनेंट निकालने हों या वेक्टर निकालना हो तो इसका तरीका ये होता है, ए की वैल्यू होती है X two minus X one और बी की वैल्यू होती है Y two minus Y one. ये एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है। तो एक्स टू यानी फाइव में से टू घटाएंगे तो माइनस सेवन आ जाएगा और वाई टू सेवन है, वाई टू में से वाई वन घटाएंगे तो सिक्स आ जाएगा। अगर मान लीजिए इसमें तीन पॉइंट होते, जैसे two one three minus five seven और टू, तो फिर यहाँ पे सी बी आ जाता और वहाँ करते Z two minus Z one. अब हमें इसको ए बी को वेक्टर की फॉर्म में लिखना है अगर, तो ये हो जाएगा A I cap plus B J, और अगर तीन वाला होता तो सी के हो जाता। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, ए की वैल्यू माइनस सेवन आई और बी की वैल्यू सिक्स है तो प्लस सिक्स जे, तो यही हो गया ए बी वेक्टर। आप इसे ए बी वेक्टर लिख लो या ए वेक्टर लिख लो, ये आपका आंसर आ गया। तो इसी तरह मैं आपको और वेक्टर्स के क्वेश्चंस कराता रहूँगा, साथ साथ फॉर्मूले भी एक्सप्लेन करता रहूँगा। ओके बाय, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।